हरि ओम नमस्कार। 31 मई 2024 दिन शुक्रवार, ग्रहों के राजकुमार यानी कि बुध राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। इस दिन युवराज बुध मेष राशि से निकलकर वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे और 14 जून 2024 तक वृषभ राशि में ही विराजमान रहेंगे। उसके बाद वो मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे। प्रिय दर्शकों, बुध के इस राशि परिवर्तन का विभिन्न राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, आज हम चर्चा करेंगे इसकी। प्रिय दर्शकों, आज हम छह राशियों की ही चर्चा करेंगे, यानी कि मेष से लेकर कन्या राशि तक की बात हम आज की वीडियो में करेंगे और कल तुला से लेकर मीन राशि तक की बात करेंगे। तो चलिए बिना देरी के सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मेष राशि से। प्रिय दर्शकों, ये राशिफल मैं आपको आपकी चंद्र राशि के अनुसार बताने जा रही हूँ। मेष राशि वालों के लिए बुध का ये गोचर द्वितीय भाव में होने जा रहा है। बुध आपके तृतीय भाव के स्वामी और छठे भाव के स्वामी होकर द्वितीय भाव में गोचर करेंगे। प्रिय दर्शकों, वर्तमान में देवगुरु बृहस्पति, सूर्य, शुक्र ये तीनों भी वृषभ राशि में ही विराजमान है। ऐसे में द्वितीय भाव में बुध का ये गोचर आपकी वाणी को प्रभावशाली बनाएगा, परंतु हो सकता है कि आपकी वाणी से ही आप किसी वाद विवाद में इस गोचर काल के दौरान फंस सकते हैं। इसलिए आपको बोलने से पहले ज़रूर सोचना समझना चाहिए, अन्यथा आप किसी वाद विवाद में इस गोचर काल के दौरान फंस सकते हैं। ऐसा कुछ ना बोलिए जिससे आप दूसरे को हर्ट कर दें। प्रिय दर्शकों, बुध का दूसरे भाव में होने वाला ये गोचर आपको स्किन संबंधी परेशानियां भी दे सकता है, उसका आपको ध्यान रखना चाहिए। पैतृक संपत्ति को लेकर अगर कोई वाद विवाद अब तक चल रहा है तो उसमें आपको लाभ प्राप्त हो सकता है। पैसों का लेन देन भी आपको इस गोचर काल के दौरान ध्यान से करना चाहिए। आइए अब बात करते हैं अगली राशि की, जो कि है वृषभ राशि। प्रिय दर्शकों, ये राशिफल मैं आपको आपकी चंद्र राशि के अनुसार बताने जा रही हूँ। वृषभ राशि वालों के लिए बुध का ये गोचर उनकी राशि में ही होने जा रहा है। प्रिय दर्शकों, वृषभ राशि वालों के लिए बुध दूसरे भाव के स्वामी और पंचम भाव के स्वामी होकर उनकी राशि में ही गोचर करने जा रहे हैं। ऐसे में बुध का ये गोचर आपकी पर्सनैलिटी को निखारने वाला होगा। इस गोचर काल के दौरान लोग आपसे आकर्षित होंगे।
आपका प्रभाव लोगों के मन पर एक छाप छोड़ेगा। इस समय के दौरान आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स भी निखरने वाली हैं। आपकी वाणी से लोगों के मन में एक छाप बनने वाली है। आपकी वाणी की वजह से ही आपके बहुत सारे काम इस गोचर काल के दौरान बनने वाले हैं। आर्थिक दृष्टिकोण से भी ये गोचर काल आपके लिए अच्छा रहने वाला है। धन आदि के लिए ये गोचर काल आपके लिए अच्छा रहने वाला है। प्रिय दर्शकों, इस गोचर काल के दौरान आपके ज्ञान में भी बढ़ोतरी होगी। हो सकता है इस समय के दौरान आपके अंदर अहंकार बढ़ जाए, तो आपको उसका ध्यान रखना है। आपको इस गोचर काल के दौरान अहंकार और घमंड से थोड़ा सा खुद को बचा कर रखने की ज़रूरत होगी। वैवाहिक जीवन के लिए भी ये गोचर काल अच्छा रहने वाला है और विद्यार्थियों के लिए भी ये गोचर काल उत्तम रहने वाला है। आइए अब बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों के लिए बुध का ये गोचर द्वादश भाव में होने जा रहा है। प्रिय दर्शकों, बुध आपके राशिपति होकर और चतुर्थ भाव के स्वामी होकर द्वादश भाव में गोचर करने जा रहे हैं। ऐसे में बुध का ये गोचर आपके खर्चों को बढ़ा सकता है। इस गोचर काल में आपके खर्च अधिक हो सकते हैं। इस गोचर काल में आप देश विदेश की यात्रा भी कर सकते हैं। अगर आप काफ़ी देर से विदेश जाने के लिए ट्राई कर रहे थे तो इस गोचर काल में आपके विदेश जाने की संभावना अधिक बढ़ रही है। प्रिय दर्शकों, इस गोचर काल में आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। अगर आपको स्किन रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है या फिर नसों से संबंधी पहले से ही कोई प्रॉब्लम है तो आपको अपना विशेष ख्याल इस गोचर काल के दौरान रखना चाहिए। इस गोचर काल के दौरान माता के स्वास्थ्य का और पिता के स्वास्थ्य का भी ध्यान आपको रखना चाहिए। ये गोचर काल खर्चों को बढ़ाने वाला हो सकता है। और इस गोचर काल के दौरान आपको एक बात का और ध्यान रखना है कि किसी पर भी आंख मूंद कर विश्वास आपको नहीं करना है। प्रिय दर्शकों, इस गोचर काल के दौरान हो सकता है कि कोई आपका अपना, जिसको आप अपना मानते हो, जिस पर आप विश्वास करते हो, वो आपको इस गोचर काल के दौरान धोखा दे जाए। तो इस बात का ध्यान ज़रूर रखें कि किसी पर भी आंख मूंद कर विश्वास आपको नहीं करना है इस समय के दौरान। चलिए kark rashi की बात कर लेते हैं। ये राशिफल मैं आपको आपकी चंद्र राशि के अनुसार बताने जा रही हूँ। कर्क राशि वालों के लिए बुध का ये गोचर एकादश भाव में होने जा रहा है। बुध आपके द्वादश भाव के स्वामी और तृतीय भाव के स्वामी होकर एकादश भाव में गोचर करने जा रहे हैं। प्रिय दर्शकों, वर्तमान में सूर्य, शुक्र और देवगुरु बृहस्पति भी वृषभ राशि में ही विराजमान है।
ऐसे में बुध का लाभ भाव में होने वाला ये गोचर आपको इस गोचर काल के दौरान धन लाभ करवाने वाला रहेगा। इस गोचर काल में आपको धन लाभ हो सकता है, मान सम्मान की प्राप्ति आपको इस गोचर काल के दौरान हो सकती है। अगर विदेश यात्रा आप करना चाहते हैं तो इस गोचर काल के दौरान विदेश यात्रा के लिए भी अच्छे योग बन रहे हैं। प्रिय दर्शकों, इस गोचर काल के दौरान आपका प्रेम जीवन भी सुखद रहने वाला है। परंतु एक बात का ध्यान आपको जरूर रखना चाहिए कि इस समय के दौरान आप अपनी वाणी से अपने दुश्मन बना सकते हैं, अपनी वाणी से अपने लोगों को भी आप पराया कर सकते हैं। इसलिए अपनी वाणी का सही इस्तेमाल कीजिएगा और इस गोचर काल के दौरान बोलने से पहले सोच विचार जरूर कर लीजिएगा। बाकी धन लाभ की दृष्टि से ये गोचर काल आपके लिए अच्छा रहने वाला है। जिन लोगों के पास रोजगार नहीं है उन्हें नया रोजगार इस गोचर काल के दौरान प्राप्त हो सकता है। मान सम्मान में वृद्धि होगी। आइए अब बात करते हैं अगली राशि की, जो कि है सिंह राशि। प्रिय दर्शकों, ये राशिफल मैं आपको आपकी चंद्र राशि के अनुसार बताने जा रही हूँ। सिंह राशि वालों के लिए बुध का ये गोचर दशम भाव में होने जा रहा है। बुध आपके द्वितीय भाव के स्वामी और एकादश भाव के स्वामी होकर दशम भाव में गोचर करने जा रहे हैं। प्रिय दर्शकों, मैंने पहले ही बताया है कि वर्तमान में सूर्य, शुक्र, देवगुरु बृहस्पति ये तीनों भी वृषभ राशि में ही विराजमान हैं। ऐसे में बुध का ये गोचर जो कि आपके दशम भाव में होने जा रहा है आपके लिए अच्छा रहने वाला है। प्रिय दर्शकों, इस गोचर काल के दौरान आपको अपने कार्य क्षेत्र में तरक्की प्राप्त होगी। जो रुकावटें आपको आ रही थी अपने जीवन में, वो रुकावटें धीरे-धीरे इस गोचर काल में आपको दूर होती नजर आएंगी। धन प्राप्ति के लिए भी ये समय अच्छा रहने वाला है। धन लाभ इस गोचर काल के दौरान आपको हो सकता है। प्रिय दर्शकों, इस गोचर काल के दौरान माता-पिता के आशीर्वाद से आपको अपने जीवन में तरक्की प्राप्त होगी। मान सम्मान आपका इस गोचर काल के दौरान बढ़ने वाला है। इस गोचर काल के दौरान शत्रु हो सकता है आपकी छवि को धूमिल करने का प्रयास करे, परंतु आप उन पर अपना दबदबा कायम रखने में सफल रहेंगे, आप उन पर हावी रहेंगे। ये गोचर काल आपके लिए कार्यक्षेत्र की दृष्टि से देख लीजिए या फिर धन की दृष्टि से देख लीजिए, अच्छा ही रहने वाला है।
आइए अब बात करते हैं इस वीडियो की आखिरी राशि की, यानी कि कन्या राशि की। कन्या राशि वालों के लिए बुध का ये गोचर नवम भाव में होने जा रहा है। प्रिय दर्शकों, बुध आपकी राशिपति होकर और दशम भाव के स्वामी होकर नवम भाव में गोचर करने जा रहे हैं। प्रिय दर्शकों, मैं आपको बता दूं कि ये राशिफल मैं आपको आपकी चंद्र राशि के अनुसार बताने जा रही हूं। प्रिय दर्शकों, वर्तमान में देवगुरु बृहस्पति, सूर्य और शुक्र भी वृषभ राशि में ही विराजमान हैं। ऐसे में नवम भाव में होने वाला बुध का ये गोचर आपके लिए शुभ रहने वाला है। इस गोचर काल के दौरान आपके जीवन में जो परेशानियां चल रही थी, जो रुकावटें आप अपने जीवन काल में फेस कर रहे थे, वो इस गोचर काल में आपको दूर होती नजर आएंगी। इस गोचर काल में आपको आपके भाग्य का साथ प्राप्त होने वाला है। इस गोचर काल के दौरान आप जितनी मेहनत करेंगे, भाग्य आपका उतना ही आपको साथ देना शुरू कर देगा। प्रिय दर्शकों, ये गोचर काल धन के दृष्टिकोण से भी आपके लिए अच्छा रहने वाला है। प्रिय दर्शकों, इस गोचर काल के दौरान आपको अपने परिवारजनों का सहयोग प्राप्त होगा, मित्र आदि का साथ भी आपको इस गोचर काल के दौरान प्राप्त हो सकता है। अपने परिवार के साथ भी आप इस गोचर काल के दौरान कोई शुभ यात्रा, तीर्थ यात्रा कर सकते हैं, जो कि आपके लिए शुभ फल प्रदायी रहेगी। इस गोचर काल के दौरान आप अपने ज्ञान, बुद्धिमत्ता और मेहनत से सफलता हासिल करेंगे। इस गोचर काल के दौरान सक्सेस हासिल करेंगे। प्रिय दर्शकों, ये गोचर काल धन की दृष्टिकोण से भी आपके लिए उत्तम रहने वाला है। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद। हरि ओम।